Hello everyone, welcome Indu vlog channel. तो गाइज सुबह का रूटीन वर्क मेरा चल रहा है, नहा के और कपड़े भी वॉश कर दिए और पूजा पाठ भी मैंने कर लिया है। अब लग रही हूँ मैं किचन में। तो आज मैं बनाऊँगी भिंडी की सब्ज़ी। तो इसके लिए मैं सुबह जब चाय बना रही थी उसी टाइम मैंने भिंडी को वॉश करके और रख दिया और उसका पानी भी तब तक झर गया। कपड़े मैंने वॉश करके और तार पर सुखा दिए। जब तक भिंडी सूख रही है तब तक मैंने अपने नहाने का और कपड़े वॉश करने का सब काम कर लिया है। तो भिंडी लगभग सूख गई है। अब मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। एकदम अच्छे से सूख गई है भिंडी। अगर अच्छे से नहीं सूखती तो ये सब्ज़ी जब बनाते तो उसमें लेस सी छोड़ते हैं, फिर ऐसे ना ही तो सब्ज़ी देखने में अच्छी लगती और ना ही खाने में टेस्टी लगती। तो भिंडी अच्छे से सूख गई है और मैं इसको आगे पीछे से इसके डंठल काट के और इसकी सब्ज़ी के लिए कटिंग कर लेती हूँ। और इसके साथ साथ मैं काटूँगी दो प्याज। एक प्याज को मैं लंबाई में काटूँगी तड़का लगाने के लिए और एक को थोड़े बड़े पीस रखूँगी, वो थोड़ा बाद में डालूँगी तड़का जब पक जाएगा तो उससे भिंडी में है जो प्याज का अलग सा मिठास आता है। और आठ दस लहसुन की गोली भी मैं छील कर और लंबाई में काट लूँगी। तो ये सब मेरा तैयार हो चुका है। तो मैंने रख दिया कढ़ाई गैस पर और डाल दिया एक चम्मच यानी कड़छी के लगभग मैंने सरसों का तेल। बहुत ज़्यादा तेल मैं नहीं डालती कोई भी सब्ज़ी में। और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा जीरा और थोड़ी अजवाइन, कोई राई भी डालते हैं वो अपने देख लेना भी जो डालना चाहिए। तो मैंने जीरा और अजवाइन डाली है। अब मैं डालूँगी सबसे पहले लहसुन, थोड़ा सा पक जाए उसके बाद डाल रही हूँ लंबाई में काटे हुए प्याज। जब ये प्याज हल्के गुलाबी हो जाएंगे तब मैं इसमें डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग हल्दी और धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर। फिर इसको थोड़ा सा मैं पकने दूँगी। उसके बाद डाल रही हूँ टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। जब ये सब पक जाएंगे तो इसमें कटी हुई भिंडी मिक्स करके और इसको थोड़ा पकाऊंगी। अभी लाल मिर्च नहीं डालनी, अगर लाल मिर्च हम साथ ही डाल देते हैं तो वो अलग ही कलर देती है सब्ज़ी को, क्योंकि मिर्ची जल जाती है सूखी सब्ज़ी में। इधर मैंने साथ ही रख दी है चाय। तो मैं चाय में चीनी के साथ साथ थोड़ा गुड़ डालती हूँ, ये मैं हर बार बताती हूँ। तो मैंने मेरी चाय बन रही है ब्रेकफास्ट के लिए। तो जब तक चाय रेडी हो रही है तब तक भिंडी भी पक जाएगी। और इतने में परांठे बना के और चाय बन रही है, ब्रेकफास्ट की तैयारी कर लेती हूँ। सब्ज़ी भी बन रही है। तो भिंडी मेरी लगभग पक चुकी है। वैसे तो देखने से पता चल जाता है, बाकी हम थोड़ा चेक कर लेते हैं। पक गई है तो इसमें हम डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च।
और फिर इसको मिक्स कर देते हैं। इसके बाद मैं डालती हूँ अमचूर। आप चाहे तो अमचूर डाल सकते हैं और आप चाहे तो कच्चा आम यानी आम भी आती है, केरी आती है, उसको भी आप पकती हुई सब्ज़ी में डाल सकते हैं खटाई के लिए। तो मैं अमचूर डालती हूँ, टमाटर वगैरह नहीं डालती। तो मैंने डाल दिया है अमचूर और इसको मिक्स कर दिया है। बस उसके बाद हमें कुछ गैस को बंद कर देना और सब्ज़ी मेरी लगभग बन चुकी है अच्छे से और मैं इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। और अब मैं ब्रेकफास्ट सर्व कर लेती हूँ। तो मैंने अपने लिए चपाती बनाई है, हस्बैंड के लिए परांठे बनाए है। बेटा भी परांठा नहीं खाता तो वो भी चपाती लेगा। तो मैंने ब्रेकफास्ट है जो सर्व कर दिया है, भिंडी की सब्ज़ी, परांठा, चाय और साथ में मैंने जो पेड़े बनाए थे वो भी ब्रेकफास्ट में रख लिए। तो हम सब कर लेते हैं ब्रेकफास्ट। तो हम घर वापस आ चुके हैं। बेटे के किसी टीचर से मिलने गए थे और जो मैंने पेड़े बनाए थे उसकी रेसिपी देखने के लिए आप पेड़े की रेसिपी वाली वीडियो में जाकर फुल प्रोसेसिंग के साथ देखिए और घर पर पेड़े बनाइए। बहुत ही जल्दी बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट भी करना, लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करना, भिंडी की सब्ज़ी के भी कमेंट करना, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और आप ज़रूर ट्राई करना। दोनों ही रेसिपियाँ बहुत अच्छी है और बहुत ही अच्छे से मैंने इसकी डिटेल में बताई गई है। तो मिलते हैं कल के व्लॉग वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ।